हेलो बच्चों, मेरा नाम है शिखा गुप्ता। तो आज हम लोग बच्चों इस सेशन में आपकी क्लास सिक्स की वसंत की पाठ्य पुस्तक से उसका पांचवा पाठ अक्षरों का महत्व पढ़ेंगे। तो बच्चों, ये पाठ जो है वो किसने लिखा है या पाठ गुणाकर मूल्य के द्वारा लिखा गया है? तो चलिए अब हम लोग आगे जानते हैं कि आखिर हमारे जीवन में अक्षरों का महत्व क्या है और इन इसका जन्म कब और कहाँ कैसे हुआ था और इसके बिना अगर यह ना रहे तो हमें क्या नुकसान होगा। तो इन सारी चीज़ों के बारे में हम लोग इस पाठ में जानेंगे। तो चलिए अब हम लोग पाठ की ओर चलते हैं। अक्षरों की कहानी यह पुस्तक अक्षरों से बनी है। सारी पुस्तकें अक्षरों से बनी हैं। तरह तरह की पुस्तकें, तरह तरह के अक्षर। तो बच्चों, इस लाइन में हमें बताया गया है कि जो भी हम लोग पुस्तक पढ़ते हैं, चाहे इंग्लिश की हो, मैथ्स की हो, इन हिंदी की हो, वो सारी पुस्तकें तरह तरह के अक्षरों से बनी होती हैं। दुनिया में अब तक करोड़ों पुस्तकें छप चुकी हैं, हज़ारों पुस्तकें रोज़ छपती हैं। तरह तरह के अक्षरों में हज़ारों की तादाद में रोज़ की समाचार पत्र छपते रहते हैं। तो बच्चों, इसमें हमें बताया गया है कि दुनिया में ऐसी बहुत सारी पुस्तकें हैं, बहुत सारी पुस्तकें छपती हैं, वो अलग अलग लैंग्वेज में अलग अलग अक्षरों के द्वारा अलग अलग अक्षरों में छपती हैं। और बहुत सारे समाचार पत्र रोज़ छपते हैं जो कि अक्षर वगैरह से के द्वारा लिखे गए होते हैं। तो बहुत सारे समाज पर बहुत सारे पुस्तकें हमें रोज़ देखने को मिलती हैं। इन सब के मूल में है अक्षर। हम कल्पना भी नहीं कर सकते कि यदि आदमी अक्षरों को ना जानता तो आज इस दुनिया का क्या होता। तो बच्चों, हमें बताया गया है कि जैसे कि आप देख सकते हैं, बहुत सारी आप किताबें पढ़ते ही होंगे रोज़, चाहे साइंस पढ़ना हो, चाहे विज्ञान हो, चाहे सामाजिक विज्ञान हो, कुछ भी हिंदी हो, मैथ्स हो, जो भी आप पढ़ते हो उन सब में अक्षर होते हैं। उन सारी पुस्तकों में अक्षर लिखे होते हैं जो आप पढ़कर समझते हो। तो और आपने देखा होगा बहुत सारे समाचार पत्र भी छपते हैं, वो भी अक्षर, उनका भी जो मूल मूल क्या होता है वो अक्षर होता है, उसमें भी अक्षर लिखे होते हैं जिसको पढ़कर हम जानकारी प्राप्त करते हैं। तो अगर अनुमान लगाइए बच्चों, अगर अक्षर नहीं होता तो हमारा जीवन कैसा होता, हम लोग कितना विकास कर पाते, कि हमारा विकास होता भी या नहीं, हम अपनी बातें दूसरे से कह पाते, अभिव्यक्त कर पाते कि नहीं, हम लोग जो पुराने ज़माने की बातें जान पाते कि नहीं, पुराने ज़माने में क्या होता, और नई टेक्निक, नई चीज़ें डेवलप कर पाते हैं कि नहीं, ये सब अक्षरों के बिना क्या हो पाता, आप सोचिए ज़रा।
कोई कह सकता है कि हम अक्षरों को अनादिकाल से जानते हैं। अक्षरों का ज्ञान हमें किसी ईश्वर से मिला है। तो बच्चों, पहले के लोग समझते थे कि जो अक्षरों का जो ज्ञान है वो हमें भगवान ईश्वर ने दिया है, ईश्वरों से हमें अक्षरों का ज्ञान मिला है। ये ये कौन से काल के लोग जानते सोचते थे? अनादि काल के लोग कहते थे। पुराने ज़माने के लोग सचमुच ही सोचते थे कि अक्षरों की खोज ईश्वर ने ही की है, पर आज हम जानते हैं कि अक्षरों की खोज किसी ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं आदमी ने की है। अब तो हम यह भी जानते हैं कि किन अक्षरों की खोज किस देश में किस समय हुई। तो बच्चों, जो पहले आदि काल के लोग थे उनको लगता था कि जो अक्षरों की जो खोज की है वो ईश्वर ने की है, लेकिन यह बात बिल्कुल असत्य है। अक्षरों की खोज ईश्वर ने नहीं बल्कि स्वयं इंसान आदमी ने की है। अब तो हम ये भी जान चुके हैं कि अक्षरों की जो खोज है वो किस देश ने किस समय की है। हमारी यह धरती लगभग पाँच साल अरब पुरानी है। दो तीन अरब साल तक इस धरती पर किसी प्रकार के जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल तक केवल जानवरों और वनस्पतियों का ही इस धरती पर राज रहा। आदमी ने इस धरती पर कोई पाँच लाख साल पहले जन्म लिया। धीरे धीरे उसका विकास हुआ। तो बच्चों, इस पैरा में हमें यह बताया गया है जो हमारी धरती है वो केवल अभी उसको पाँच अरब साल ही हुए हैं। अब वो पाँच अरब साल ही पुरानी है और तीन, दो तीन अरब साल तक इस धरती पर कोई भी जीव जंतु नहीं थे। फिर करोड़ों साल बाद क्या हुआ बच्चों, कुछ जानवर और कुछ वनस्पतियाँ इस धरती पर रहने लगी, उनका राज इस धरती पर चलने लगा। और हम आदमी मनुष्य का जो जन्म हुआ इस धरती पर, उसको जन्म हुए केवल पाँच लाख साल पहले ही हुआ है। जैसे जो मानव जाति है, जो मानव जान, जाति का जन्म जो हुआ है बच्चों, वो केवल फाइव लाख साल पुराना ही है। धीरे धीरे फिर इस मानव जाति का विकास होता गया। कोई दस हजार साल पहले आदमी ने गाँवों को बसाना शुरू किया, वह खेती करने लगा, वह पत्थरों के औजारों का इस्तेमाल करता था। फिर उसने तांबे और कांसे के भी औजार बनाए। तो इस पैरा में हमें बच्चों यह बताया गया है जो मानव जाति का जो विकास हुआ है, मानव जाति धरती पर केवल पाँच लाख से पाँच करोड़ साल पहले ही आए हैं और उस द, और दस हजार साल पहले इन आदमियों ने क्या किया, गाँव बसाना शुरू किया। गाँव बसाने से पहले बच्चों उन्होंने आग जलाना सीखा था। फिर आग जब उन्होंने जलाना सीख लिया तो उन्होंने आग की खोज जब कर ली तो उन्होंने गाँव बसाना शुरू किया। फिर गाँव के बाद उन्होंने खेत बसाना शुरू किया। फिर उन्होंने खेती के लिए औजार बनाने शुरू किए। औजार मतलब इक्विपमेंट होते हैं। तो सबसे पहले बच्चों कौन सी धातु की खोज हुई थी, तांबे की और कांसे की। तो उन्होंने तांबे और कांसे धातु का यूज़ करके औजार बनाना शुरू किया, जिससे कि उनको खेती करने में और आसान हो। उनको जो वो लोग पशु पक्षी को मार के खाते थे, जानवर को मार के खाते थे, वो सब आसान हो। तो उन्होंने औजारों का इस्तेमाल करना सीखा, औजार भी बनाए।
प्रागैतिहासिक मानव ने सबसे पहले चित्रों के ज़रिए अपने भाव व्यक्त किए, जैसे पशुओं, पक्षियों, आदमियों आदि के चित्र। इन चित्र संकेतों से बाद में भाव संकेत अस्तित्व में आए, जैसे एक छोटे वृत्त के चहु और किरणों को घोतक रेखाएँ खींचने पर वह सूर्य का चित्र बन जाता था। बाद में यही चित्र ताप या धूप का घोतक बन गया। इस तरह अनेक भाव संकेत अस्तित्व में आए। तो बच्चों, पहले हम लोग जान लेते हैं प्राग ऐतिहासिक मतलब क्या होता है। बच्चों, प्राग मतलब पहला और ऐतिहासिक मतलब इतिहास। तो इतिहास से जो पहले का इतिहास था, उस समय बच्चों आदि मानव लोग रहते तो उन्हें ना बोलना आता था, ना लिखना आता था, उन्हें उन्हें अक्षरों का भी ज्ञान नहीं होता तो उन्हें कोई ज्ञान नहीं होता तो वो केवल आग आग जलाए थे, उन्होंने गाँव बसाना शुरू किया था, खेती और औजारों का ही विकास हुआ था। उसके बाद धीरे धीरे बच्चों उन्होंने अपना भाव व्यक्त करना सीखा। वो भाव अपना किस तरीके से व्यक्त करते थे? वो चित्र बनाकर अपने चित्र संकेतों के द्वारा अपने मन की बात दूसरों को बताते थे और कहते थे। तो चित्र संकेतों के द्वारा वो लोग अपने भाव को व्यक्त किया करते थे। तो वो चित्रों में क्या क्या बनाते थे? वो चित्रों में पशुओं को बनाते थे, पक्षियों को बनाते थे और आदमियों के चित्र आदि ये सारे चित्र वो बनाया करते थे और उसके द्वारा अपने भाव को दूसरों को समझाते थे। फिर धीरे धीरे क्या हुआ, भाव चित्र संकेत के बाद धीरे धीरे भाव संकेत का विकास हुआ। भाव संकेत में बच्चों क्या हुआ था कि जैसे आ, उनको पहले वो क्या करते थे, एक सर्कल बनाते थे, सर्कल के चारों ओर डंडियों की तरह ऐसे ऐसे चारों ओर खींच देते थे, घोतक रेखाएँ खींच देते थे, तो वो क्या बन जाता था, सूर्य बन जाता था। अब वो लोग क्या करने लगे, इस सूर्य सूर्य बच्चों गर्म होता है ना, तो जब उनको किसी ताप या गर्मी वाली चीज़ के बारे में बताना होता है या उसके बारे में भाव व्यक्त करना होता है तो वो क्या करते थे, सूर्य बना देते थे। तो इसी को हम लोग बोलते हैं भाव संकेत। तो पहले चित्र संकेत बच्चों आया, फिर धीरे धीरे उससे किसका विकास हुआ, भाव संकेत अस्तित्व में आए। तब जाकर काफ़ी बाद में आदमी ने अक्षरों की खोज की। अक्षरों की खोज के सिलसिले को शुरू हुए मुश्किल से छः हजार साल हुए, केवल छः हजार साल। तो बच्चों जब चित्र संकेत आ गया, उसके बाद धीरे धीरे भाव संकेत अस्तित्व में आया, फिर उसके बाद हमारा कौन क्या आया, अक्षर। अक्षर की खोज उसके बाद हुई। तो बच्चों अक्षर की जो खोज हुई वो केवल छः हजार साल पुराना ही है, वो उससे ज़्यादा पुराना नहीं है। बच्चों आप इस चित्र में देख सकते हैं कि यहाँ पे चित्र संकेत पहले के ज़माने में लोग बनाए बनाए थे, तो उसके कुछ चित्र आपको इस आपकी पुस्तक में दिए गए हैं। मध्य अमेरिका के ओजिबवा आदिवासियों के चित्र ढाई ओर से बाईं ओर को क्रमशः तूफान का देवता जो सारे आकाश को घेरता है, नगाड़ा, पंखों से सुशोभित नगाड़ा और द्रोण काक कौवा और दावा खाने में आदमी। तो बच्चों पहले चित्र में आपने देखा है कि वो जो पहला चित्र बना है वो किसको दिखाता है कि देव, जो तूफ़ान के देवता है उनको व्यक्त करता है। तो जो जो तूफ़ान के देवता हैं उसके बारे में हमें दिखाया गया। और दूसरे चित्र में नगाड़ा नगाड़ा के बारे में दिखाया है और पंखों से सुशोभित नगाड़ा तीसरे चित्र में, फिर दुड़कान, कौआ और कारखाने आदि के चित्र आपको ऊपर वाले सारे चित्र दिए गए हैं जो उनकी ओर संकेत करते हैं। अक्षरों की खोज के साथ एक नए युग की शुरुआत हुई। आदमी अपने विचार और अपने हिसाब किताब को लिख कर रखने लगा। तो बच्चों, जब अक्षरों की खोज हुई, छः हज़ार साल पहले ही अक्षरों की खोज हुई थी, जैसे कि मैंने बताया, उस टाइम फिर जब अक्षरों की खोज हो गई तो लोग अपने क्या करने, अपने विचार वगैरह लिख के रखने लगे, अपने विचार को व्यक्त करना सीख गया, हिसाब किताब लिख कर रखना सीख गए। तो इससे क्या आया, इससे कैसा मनुष्य मानव बन गया, एक सभ्य मनुष्य बन गया। पहले का जो मनुष्य था वो आदि मानव था, उसे पढ़ना लिखना और अक्षरों का ज्ञान नहीं था, लेकिन जब उसे अक्षरों का ज्ञान हो गया तो वो कैसा मानव बन गया, सभ्य मानव बन गया। तब से मानव को सभ्य कहा जाने लगा। आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से इतिहास आरंभ हुआ। किसी भी कौम या देश का इतिहास तब से शुरू होता है जब से आदमी के लिए लिखे हुए लेख मिलने लग जाते हैं। तो बच्चों, हमें बोला गया है कि हम लोग मानव जाति को तब से सभ्य मानने लगे जब से उन्होंने अक्षरों की खोज कर ली और उन्होंने अपने विचार को व्यक्त करना उनको आ गया और विचार को अपने विचार को लिख कर रखने लगे, अपना हिसाब किताब लिख कर रखने लगे। तब से हम लोग मानव जाति को सभ्य कहने लगे। और आदमी ने जब से लिखना शुरू किया तब से ही हमारा इतिहास आरंभ हुआ। क्योंकि बच्चों, जब हम लोग अपने इतिहास के बारे में जानते हैं तो हम लोग तभी जानते हैं जब हमें वहाँ के पुराने के ज़माने में लिखे गए अभिलेख, शिलालेख या दस्तावेज़ प्राप्त हुए, उसी से हमें पुराने ज़माने के लोगों के बारे में हमें ज्ञान हुआ। जो मानव जाति को सब तब से कहाने जाने लगा जब से हमने अक्षरों की खोज की और आदमी ने अपने विचार और अपने हिसाब किताब को लिख कर रखना शुरू कर दिया, तब से मानव जाति को हम लोग सब कहने लगे। और पह और हम लोग ने इतिहास का जो हमारा प्रारंभ हुआ है ना बच्चों, वो तब से हुआ है जब से हम लोग अक्षरों का हमें ज्ञान हो गया। क्योंकि जब हमें अक्षरों का ज्ञान हो गया तो पुराने ज़माने के लोग क्या करने लगे, उसे लिख कर रखने लगे। उसको पढ़ कर ही हमें पता चला कि पुराने ज़माने में क्या होता था, क्या विकास हुआ, वहाँ का रहन सहन क्या था, वहाँ के राजा कौन थे और वहाँ पे कौन कौन सी क्रांतियाँ हुई थी। इन सब के बारे में वहाँ पे उनके द्वारा जो लिखे गए अभिलेख, शिलालेख और दस्तावेज़ हैं उसके द्वारा ही हमें प्राप्त हुआ। और इन इतिहास को और इस इतिहास को लिखने के लिए हमें किस चीज़ की ज़रूरत हुई, हमें अक्षरों का ज्ञान होना ज़रूरी था। इस प्रकार इतिहास को शुरू हुए मुश्किल से छः हज़ार साल हुए हैं। इस उसके पहले के काल को प्रागैतिहासिक काल यानी इतिहास के पहले का काल कहते हैं। तो बच्चों, इसमें हमें बताया गया जो हमारा इतिहास जो शुरू हुआ है वो केवल अभी छः हज़ार साल पहले ही हुआ है। और इससे इतिहास के जो पहले का काल होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, प्रागैतिहासिक काल बोलते हैं।
अतः हम देखते हैं कि यदि आदमी अक्षरों की खोज नहीं करता तो आज हम इतिहास को ना जान पाते। हम यह ना जान पाते कि पिछले कुछ हज़ारों साल में आदमी किस प्रकार रहता था, क्या-क्या सोचता था, कौन-कौन राजा हुए इत्यादि। तो बच्चों, हमें यहाँ पे यह बताया गया है कि अगर हमें, हम लोग अक्षरों का ज्ञान हमें ना होता और हम अक्षरों का खोज ना करते तो हमें पुराना इतिहास के बारे में कभी नहीं पता चलता। पुराने इतिहास में क्या हुआ था, वहाँ के लोग कैसे थे, वहाँ का रहन सहन कैसा था, वहाँ के लोग क्या सोचते थे और क्या-क्या विकास हुआ, क्या-क्या तरीके खोजे गए और कौन-कौन राजा था, कैसी-कैसी क्रांतियाँ हुई, इन सब के बारे में हमें नहीं ज्ञान होता अगर अक्षरों का खोज नहीं होता। क्योंकि अक्षरों का ज्ञान हुआ तभी तो उन लोगों ने बच्चों शिलालेख लिखे, किताबें लिखी, दस्तावेज लिखे, जिनको पढ़कर हमें आज उन सारी चीज़ों के बारे में पता चलता है। अक्षरों की खोज मनुष्य की सबसे बड़ी खोज है। अक्षरों की खोज करने के बाद ही मनुष्य अपने विचारों को लिख कर रखने लगा। इस प्रकार एक पीढ़ी का जो भी ज्ञान था वो अगली पीढ़ी को जाने लगा। अक्षरों की खोज करने के बाद ही पिछले छः हजार सालों में मानव जाति का तेजी से विकास हुआ है। यह महत्व है अक्षरों का और उससे बनी हुई लिपियों का। अतः हम सबको अक्षरों की कहानी मालूम होनी चाहिए। आज जिन अक्षरों को हम पढ़ते या लिखते हैं वे कब बनाए गए हैं, कहाँ बने और किसने बनाए, और यह जानना जरूरी भी है। तो बच्चों, हमें यहाँ पे यह बताया गया है कि अक्षरों से बच्चों क्या हुआ, लिपियाँ, अक्षरों से भाषा का जन्म हुआ और भाषा कई लिपियों में लिखी जाती हैं। तो जैसे कि हमारी हिंदी की लिपि बच्चों क्या होती है, देवनागरी लिपि होती है। अरबी की लिपि क्या होती है, फारसी लिपि होती है। पंजाबी की लिपि क्या होती है, गुरुमुखी लिपि होती है। और इंग्लिश हमारी किस लिपि में लिखी जाती है, रोमन लिपि में लिखी जाती है। तो जैसे अलग अलग अक्षरों का हमें ज्ञान हुआ, अक्षरों से नई नई ध्वनि बनी लगी, तो हर लिपियों में अलग अलग ध्वनि होने लगी, तो उससे नए नए भाषाओं का जन्म हुआ, नए नए लिपियों का जन्म हुआ। फिर उनको हम लोग उनके द्वारा इन लिपियों और भाषाओं के द्वारा हम क्या अभिव्यक्त करने लगे, हमें लिखना पढ़ना आया। तो बच्चों, हमें इन सब का ज्ञान होना ज़रूरी है। हमें यह पता होना चाहिए कि अक्षरों का क्या महत्व है, अक्षरों को हम पढ़ते हैं या लिखते हैं वे कब बनाए गए हैं और कहाँ बने हैं और किसने बनाए, यह सब जानना हमें ज़रूरी है। तो बच्चों, इस पूरे पार्ट में हम लोग ने अक्षरों का महत्व का पार्ट पूरी तरीके से अच्छे से समझ लिया है। तो अब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसका प्रश्न अभ्यास हल करेंगे। तो आप मेरा नेक्स्ट वीडियो ज़रूर देखिएगा।